किसानों की दिल्ली कूच का आह्वान पर मंगलवार को हरियाणा के शंभू बॉर्डर पर संग्राम छिड़ा। अपनी 10 सूत्रीय मांगों को लेकर किसान एक तरफ राजधानी की ओर बढ़ने पर आमादा थे, तो वहीं शासन प्रशासन भी उनको रोकने में पूरी ताकत उसने झोंक दी। कल आपने देखा कि क्या नजारा था। एक बार फिर से आपको लिए चलते सहयोगी दीपक दुबे के पास। दीपक, आपने कहा कि सुबह सुबह आंसू गैस के गोले छोड़े गए हैं, यहां पर स्थिति लगातार तनावपूर्ण बनी हुई है, तो आज का क्या रास्ता निकलता हुआ दिखाई दे रहा है? क्या कल जैसे ही हालात आज बनते हुए नजर आएंगे फिर से, या इससे ज्यादा स्थिति खराब हो सकती है? चलिए, अभी दीपक से हमारी बात नहीं हो पा रही है, लेकिन पवन हमें दिखा रहे थे। पवन, 5 लेयर की जो सिक्योरिटी है वो आप हमें दिखा रहे थे, जल्दी से एक बार फिर से दिखाइए तस्वीरें।
बिल्कुल, अपने कैमरे के माध्यम से आपको हम दिखा रहे हैं कि कैसे यहाँ की जो सुरक्षा व्यवस्था है इस बार जो है दिल्ली पुलिस और पैरामिलिट्री फोर्स ने लगाया है, क्योंकि पिछली बार जो गलतियां कहाँ कहाँ गलतियां हुई पुलिस के तरफ से और पूरा इंटेलिजेंस रिपोर्ट इस बार मंगाया गया है कि किन किन बिंदुओं पर काम करना है और उसी स्ट्रेटजी पर जो है फोर्स जो है यहाँ पर काम कर रही है। यानी पिछली बार देखा गया था कि किसान लगातार आगे बढ़ते चले आ रहे थे, उन्हें रोकने का बढ़ते प्रयास किया गया था, लेकिन वो फिर आके सीधा जो है बॉर्डर पर धरने पर बैठ गए थे, जिसके बाद खासे परेशानी हुआ था। सबसे परेशानी जो हुई थी यहाँ की कॉलोनी वासियों को। और अब आप देखिए कि बाबा हरिदास नगर इलाका जाने का एकमात्र यही एक रास्ता है, उस रास्ते को भी जो है सीमेंट से यहाँ पर बैरिकेड किया गया है, क्योंकि डर है कि कहीं किसान आए और कुछ गड़बड़ी ना हो, और एक ट्रक के माध्यम से जो है उसे जो है रास्ते को जो है रोक दिया गया है। अगर पूरे इलाके की अगर हम बात करते हैं तो ऐसा ये नहीं है कि सिर्फ Tikri Border पर ही इस तरह का बैरिकेड यहाँ पर किया गया, यहाँ से लेकर के सीधा पश्चिम बिहार मेट्रो स्टेशन के पास तक बैरिकेड यहाँ पर किया गया है, यानी 10 से 15 लेयर का अलग अलग इलाकों में जो है सुरक्षा इंतजाम किया गया है। इसके अलावा दिल्ली पुलिस की टीम लगातार बाबा हरिदास कॉलोनी में फ्लैग मार्च कर रही है, क्योंकि एक संकरी रास्ता है जो सीधा बॉर्डर की तरफ भी जाता है, तो पुलिस वहां भी एहतियात बरत रही, कहीं उस रास्ते से कहीं किसान दिल्ली में प्रवेश करने की कोशिश तो नहीं कर रहे हैं। हालांकि किसानों के लिए दिल्ली अभी बहुत दूर है, डेढ़ सौ दो सौ किलोमीटर यहाँ से दूर है, लेकिन उससे पहले पुलिस का ये सोचना है कि उन्हें दिल्ली में प्रवेश करने से रोक दिया जाए।
जी।
और उसके अलावा जो आप देख रहे हैं कि सिक्योरिटी की जो बा, मैं जो बात आपको मैं बता रहा था कि ग्रिल का जो यहाँ पर लगाया गया है, आमतौर पर किसान जब आते थे, आंदोलन जब हुआ था तो इसके ऊपर बैरिकेड के ऊपर वो कूद करके सीधा बाहर आ जाते थे, लेकिन इस बार कंक्रीट के अलावा जो है कटीले तारे को यहाँ पर लगाया गया है। इस तरह के कटीले तारे हम आपको दिखा रहे हैं। फिर जो सीमेंट्स की जो बोरियां हैं अलग अलग जगहों पर यहाँ पर लगाया गया। हालांकि पुलिस की तरफ से बार बार ये घोषणा भी किया जा रहा है, माइक की तरफ से लोगों को जागरूक भी किया जा रहा है, वो अफवाहों पर ध्यान ना दे, क्योंकि उनको ये पुलिस को इस बात का शंका है कि कहीं कोई उपद्रवी तत्व जो है कहीं माहौल बिगाड़ने की कोशिश ना करे, लोगों को उकसाने की कोशिश ना करे, इसलिए संयम बरतने की भी जो है बात यहाँ पर किया जा रहा है।
जी ठीक है पवन लगातार हमें दिखा रहे हैं ये।
लेकिन सबसे ज्यादा नुकसान यहाँ जो मार्केट है, दुकानें हैं, वो।
मैं पवन लगातार आपसे अपडेट लेती रहूंगी। आप देख रहे हैं तस्वीरों में कि ये आ, पांच लेयर की वहां पर सुरक्षा व्यवस्था की गई है, लेकिन सबसे ज्यादा अगर स्थिति तनावपूर्ण बनी हुई है वो है शंभू बॉर्डर।